आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
भारत के पहाड़ी इलाकों में जमकर हो रही बर्फबारी का असर ताजनगरी में देखने को मिल रहा है। कड़कड़ाती ठंड और तेज हवाओं से बचने के लिए लोगों को आग का सहारा लेना पड़ रहा है। शुक्रवार को उत्तर भारत के पहाड़ी इलाकों में हो रही जमकर बर्फबारी के चलते ताजनगरी में लोगों को आग का सहारा लेना पड़ा। हालांकि दिन में निकले तेज धूप के चलते लोगों को कुछ राहत मिलती है, लेकिन शाम होते होते ठंड का प्रकोप बढ़ने लगता है। ऐसे में ठंड से बचने के लिए लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ रहा है। वहीं ठंड की वजह से लोगों के रोजमर्रा के काम प्रभावित हो रहे हैं। ऐसे में दोपहिया वाहनों पर चलने वाले लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
अभी करीब एक हफ्ते से मालूम पड़ा है कि मौसम ने जो करवट ली है, ठंड का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा रहा है और मैं समझता हूँ कि आने वाले टाइम में भी ठंड अभी काफ़ी बढ़ेगी। बाज़ार में भी सन्नाटा देखने को मिलता है, काफ़ी दुकानों में कोई भीड़ नहीं, ना कुछ नहीं। और मैं समझता हूँ कि बड़ों को, बुज़ुर्गों को, बच्चों को ठंड से बचने की काफ़ी ज़रूरत है और उनको एहतियात रखने की भी ज़रूरत है, क्योंकि ठंड में बच्चों, बुज़ुर्गों, बच्चों में काफ़ी परेशानी नज़र आती है। तो मैं ये चाहूँगा कि इनको अपने घरों में रहें, खुश रहें, सुरक्षित रहें।
सर्दियाँ एक्चुअली बहुत ज़्यादा तापमान हो रहा है, मुझे लगता है कि आगे जाके और ज़्यादा हो सकता है, तो हम लोगों को प्रिकॉशंस लेके भी चलते हैं क्योंकि कोविड भी चल रहा है, अभी कम नहीं हुआ है और मे बी सर्दियों में ज़्यादा भी बढ़ सकता है कोविड, क्योंकि लास्ट ईयर भी दिसंबर में ही आया था और इस साल भी सर्दियाँ बहुत ज़्यादा ही हैं, तो सबको प्रिकॉशंस लेके भी चलना है। और मैं चाहती हूँ कि जो लोग एज्ड लोग हैं और जो चिल्ड्रंस हैं वो थोड़ा घर के अंदर ही रहे, क्योंकि सर्दियों में कोविड ज़्यादा फैलने की संभावना रहती है और जब तक वैक्सीन नहीं बनती है प्रॉपर तब तक तो सब लोग अंदर ही रहे। और ये सर्दियाँ इतनी बढ़ रही हैं तो आप सब लोग अंदर ही। Thank you.
शाम होते होते तेज हवाओं के साथ लोगों को ठंड का प्रकोप झेलना पड़ता है। ऐसे में कोहरे का ज्यादा असर ट्रेनों पर भी देखने को मिलता है। हालांकि तापमान गिरने से गेहूं की फसल को फायदा होता है। ऐसे में जितने तापमान कम होगा फसल उतनी ही अच्छी होगी। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।